कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोगों की पढ़ाई बहुत बढ़िया से चल रहा होगा। इससे पहले वाले वीडियो में हमने कवर किया था जो है फेडरलिज्म। फेडरलिज्म जो है क्या है, आज हम डिस्कस करेंगे पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट। ये जो है एक इम्पॉर्टेंट पार्ट है जो कि constitution ने जो है जो है प्रोवाइड किया है। इसके बारे में हम आज डिस्कस करेंगे। जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो यूट्यूब में NCERT tutorial by Deepak Academy करके हमारा चैनल आ जाएगा। उस चैनल में जा कर के आप लोग सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन को दबा दीजिएगा ताकि टाइमली वीडियो आप लोगों को मिल, मिल जाएगा और आप लोग जो है अपना पढ़ाई टाइमली कर पाएंगे। अब हम देखते हैं Constitution of India guaranteed guarantees universal adult suffrage, right to vote for all citizen. तो इस ये जो है हमारी इंडियन constitution की एक स्पेशलिटी है कि constitution जो है ये जो है गारंटी करता है कि एवरी एडल्ट जो है, जो भी अपना इंडियन सिटीजन है वो एडल्ट है जो है वो वोट कर सकता है। वोट करके क्या करेगा, वो अपने रिप्रेजेंटेटिव को इलेक्ट कर सकता है जो कि एमपी या एमएलए बनते हैं और जहाँ से वो अपने कंट्री को या स्टेट को जो है रिप्रेजेंट करते हैं। People of India have direct role in electing their representative. और जो है people of India have direct role, हम जो है इंडियन जो है डायरेक्ट रोल प्ले करते हैं अपने जो है रिप्रेजेंटेटिव को जो है इलेक्ट करने के लिए। ठीक है। Every citizen of the country irrespective of का his caste, social background can also contest an election. मतलब कि अगर वो इंडियन सिटीजन है तो जो है वो इलेक्शन को कंटेस्ट कर सकता है, मतलब कि वो जो है रिप्रेजेंटेटिव जो है बन सकता है। And these representatives are accountable to the people. और ये रिप्रेजेंटेटिव जो है अकाउंटेबल होते हैं पीपल को, पीपल के जो है जैसे कि जिस चीज़ के लिए उनको जो है हम इलेक्ट करते हैं वो जो है उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है बन जाती है ताकि वो जो है उसको फुलफिल करें। अब हम देखेंगे कि कैसे जो है ये जो है इनका सिलेक्शन होता है और कैसे ये जो है अकाउंटेबल होते हैं। अब हम देखेंगे कि कैसे जो है ये रिप्रेजेंटेटिव जो है अकाउंटेबल होते हैं। तो एक बार ब्रीफ जो है मैं बता देता हूँ कि इनका सिलेक्शन ये कैसे कंटेस्ट करते हैं, ठीक है, कहाँ पे जो है रूल बनाते हैं, कैसे होता है। तो देखिए जैसा कि मैंने डिस्कस किया था, एमपी होते हैं, आप लोगों ने बहुत सुना भी होगा, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जो है ये होते हैं। ये जो है सेंटर लेवल पे जो गवर्नमेंट होती है उसके मेंबर होते हैं, ये पार्लियामेंट में बैठते हैं। ठीक है। ये जो है क्या करते हैं, कंटेस्टिंग इन इलेक्शन, इलेक्शन में कंटेस्ट जो है, इलेक्शन में खड़ा होते हैं वो, ठीक है, कंटेस्ट करते हैं। और चूजन बाय पीपल, लोगों के द्वारा जो है चुने जाते हैं। तो ये जो है जो मेंबर्स जो खड़े होते हैं वो किसी पार्टी से हो सकते हैं। तो हर पार्टी का एक एजेंडा होता है, एक उनका जो है विज़न डॉक्यूमेंट होता है, जो जो है अपना डॉक्यूमेंट जो है लेके जनता के पास जाते हैं कि अगर आप लोग जो है हमारी पार्टी को जिताते हैं या हमारे पार्टी के मेंबर को जिताते हैं तो जो है आपके एरिए में जो है जो भी सड़क का है प्रॉब्लम्स है, हॉस्पिटल्स है, बिजली है, ठीक है, जो पावर्टी है, तो इस सबको जो है हम दूर करेंगे और क्या-क्या जो है फैसिलिटी जो है दिया जाएगा। तो ये जो है ये लोग जो है एक विज़न डॉक्यूमेंट लेके जाते हैं। उस बेसिस पे जो है जनता क्या करती है, एसेस करती है, क्योंकि हर पार्टी, बहुत सारी पार्टियां इंडिया में, हर पार्टी का अपना अपना एक डॉक्यूमेंट होता है जो है वो लेके जाते हैं। और एक चीज़ ध्यान रखना है कि ऐसा कुछ नहीं है कि वो किसी पार्टी से ही जो है मेंबर होना चाहिए जो कंटेस्ट कर रहा है, वो इंडिपेंडेंट भी कोई खड़ा हो सकता है, ठीक है। तो चूजन बाय पीपल, लोग जो है उसको चुनते हैं, uh, to work for their welfare and development, ठीक है, मतलब कि उनके वेलफेयर के लिए और एरिया के डेवलपमेंट के लिए ये लोग जो है काम करेंगे। तो जैसे कि ये कंटेस्ट जो है इन्होंने किया, इलेक्शन जीत गए और ये जो है पार्लियामेंट में जाके बैठे। तो अब जो है इस एरिए के जहाँ से लोगों ने इनको चुन के भेजा है, उनके जो भी प्रॉब्लम्स है, जो भी समस्याएं हैं, जैसे स्कूल, कॉलेज, बिजली, सड़क, पानी की, वो जो है यहाँ पे जो है जो पार्लियामेंट में जा कर के अपने लोगों की प्रॉब्लम्स को वो लोग वो जो है रखेंगे। तो जो भी पॉलिसी बनेगी और जो फंड का एलोकेशन होगा उस बेसिस पे जो है फंड, ये जो है एमपी जब उस प्रॉब्लम को प्रोजेक्ट करेंगे तो उसको एसेस करके जो है फंड एलोकेट होगा और उस फंड से जो है उन इस एरिए में काम होगा। तो इस तरह जो है ये एमपी जो है रिस्पॉन्सिबिलिटी रिस्पॉन्सिबल है टुवर्ड्स the chosen people, जिन लोगों ने उनको चुन के भेजा है। अगर वो ऐसा करने में फेल हो जाते हैं और कोई भी काम नहीं कर पाते अपने वादे के अनुसार जो विजन डॉक्यूमेंट में जो उन्होंने दिया है, तो नेक्स्ट टाइम जनता क्या करेगी, उनको जो है उन पर ट्रस्ट नहीं होगा और उनको जो है वोट नहीं देगी। सेम जो है एमएलए स्टेट लेवल पे होते हैं, जिसको मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली बोलते हैं, ये स्टेट लेवल पे होते हैं। इन्होंने भी इलेक्शन में कंटेस्ट किया and chosen by people to work their welfare and development. तो ये जो है इनको भी जो है लोगों ने, ये भी जो है किसी पार्टी से हो सकते हैं या इंडिपेंडेंट भी हो सकते हैं, ठीक है। तो ये जो है ऑन बेसिस ऑफ that, जैसे कि ये जो है जीत के चले गए, तो ये जो है लेजिस्लेटिव असेंबली जो विधानसभा होता है स्टेट का, उसमें जाके बैठेंगे और यहाँ से लोगों के प्रॉब्लम्स को जो है वो यहाँ पे प्रोजेक्ट करेंगे कि हमारे एरिए में जो है ये ये प्रॉब्लम्स हैं, इसको जो है हमें ठीक करना है। तो उस बेसिस पे जो है उनको फंड दिया जाएगा और उस अपने एरिए में ये काम कराएंगे। तो इस तरह जो है ये अकाउंटेबिलिटी होती है जो भी हमारे रिप्रेजेंटेटिव चुन करके जाते हैं, ठीक है। तो इस तरह से इस वीडियो में हम इतना ही कवर करेंगे। जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि, और बेल आइकन को दबा दीजिएगा ताकि जो है टाइमली आप लोगों को नोटिफिकेशन मिलता रहेगा।
इस, इस चैप्टर के एक्सरसाइज का जो है आंसर हमने अपने साइट पे डाला है W W W dot full expand F U double L E X P A N D dot com. उसमें जा कर के आप लोग वहाँ से डाउन, वहाँ से जो है जा कर के नो, राइट डाउन कर सकते हैं और जो है टाइमली जो है पढ़ाई कर सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही। Okay, thank you.